हेलो एवरीवन, सभी को नमस्ते। I hope so सब अच्छे होंगे। और हमने बनवाया है Abhay के लिए एक बेड। काफ़ी दिन से रिक्वायरमेंट थी क्योंकि Abhay की लंबाई ज़्यादा हो गई है और हमारे जितने भी बेड हैं वो एक बेड छः फुट का है और एक साढ़े छः फुट का है, तो इसके पैर उन पर नहीं आते हैं तो लड़का परेशान होता है। पैर में मतलब एडियो के यहाँ से पैर बाहर निकल जाते हैं। तो हमने उसके लिए पैर ये बेड बनवाया। तो अब बेड आ गया था तो उन्होंने कहा कि हम ऊपर चढ़ा देंगे, तो हम जीने में क्या लगे जीने में से सामान खाली कर दो। तो हम मैं और Abhay ये जीने में जो भी हमारा सामान रखा है ये सब खाली कर रहे हैं। तो जब ये सामान पूरा खाली हो गया तो तब मैंने उनसे पूछ ही लिया कि आप मतलब जितना उन्होंने बताया कि हम किराए पे लेके आए मतलब तीन सौ रुपये में, मैं कहा इसी में ऊपर चढ़ाओगे या आप एक्स्ट्रा चार्ज लोगे? उन्होंने कहा नहीं हम एक्स्ट्रा चार्ज लेंगे ऊपर चढ़ाने के। तो मैंने पूछा कितने, तो उन्होंने बोला हम फाइव हंड्रेड रुपये एक्स्ट्रा चार्ज करेंगे, मतलब तीन सौ रुपये लाने का किराया और पाँच सौ रुपये ऊपर चढ़ाने का इनको। तो फिर मैंने बोला नहीं आप रहने दो, हम ऊपर खुद चढ़ाएंगे, आप यहाँ इनको उतार कर आराम से रख दो। तो ये भैया हैं साइड में ही हमारे यहाँ गली में सोएब, तो हमने उनसे मिल के Abhay के साथ तो ये तरवा लिए हैं और हमने फिर इनको इनसे नीचे ही रखवा लिया कि आप नीचे ही रख दो इनको और आप अपना किराया लो और जाओ, हम अपने आप चढ़ा लेंगे धीरे धीरे। तो ये हमने Abhay के लिए बेड बनवाया है सात फुट का, मतलब सात फुट के इसके बॉक्स बॉक्स है। इसका जो पायता और सिरहाना है मतलब हेड और टेल कह सकते हैं आप, वो अलग अलग है, अलग है इससे। सात फुट के बॉक्स बनवाए हैं हमने जिस पे आदमी लेटता है, क्योंकि ना बच्चा आराम से ना रहे तो फिर क्या फ़ायदा है भाई। रात को अगर कंफर्टेबल इंसान सो नहीं पा रहा है तो उसका क्या फ़ायदा, फिर पूरा दिन कैसे वो अपना आराम से पढ़ाई कर पाएगा या कुछ भी काम कर पाएगा अगर नींद पूरी नहीं होगी। और हम काफ़ी दिन से सोच रहे थे लेकिन Abhay मना करता रहता था। ऐसा था ना कि कभी अभी बाहर चला जाए पढ़ने के लिए फिर वेस्ट ही हो जाएंगे पैसे। तो अब हमने उसका एडमिशन यहीं गाज़ियाबाद करा दिया है, तो वो अप डाउन कर लेता है रोज़। तो हमने सोचा अब ठीक समय अब बनवा देते हैं उसके लिए बेड। तो ये डिज़ाइन आपको प्रॉपर ऊपर लगने के बाद दिखाई देगा। अब नहीं पसंद किया था ये गूगल से, और तो उसके बाद उन्हें दे दिया था, उन्होंने बनवा दिया था। और ऊंचाई भी हमने बेड की ज़्यादा नहीं रखी है क्योंकि Abhay को इन पर गद्दे ज़्यादा मोटे चाहिए, ये छः या आठ इंच के गद्दे इन पर लेगा, तो इसलिए बेड की ऊंचाई थोड़ी कम रखवाई है, नहीं तो फिर ज़्यादा ऊंचा हो जाता है बेड। तो मैंने इनका किराया इन्हें दे दिया है और ये उतार के अब जा रहे हैं। अब हमारा नंबर आएगा इन्हें ऊपर चढ़ाने का।
और कोई इतना बड़ा टास्क नहीं है, बस हाँ धीरे धीरे करेंगे तो हो जाएगा। तो बस अब शोएब ने कहा चलो पहले चढ़ाई देते हैं ना, बाद में ही कुछ देखेंगे। तो देख लीजिए कुछ इस तरह का डिज़ाइन है। अभी पॉलीथीन हटा के भी आपको दिखाएंगे। तो अभी शुरू हो गई है ऊपर चढ़ाने की तैयारी। तैयारी क्या, बस चढ़ा ही रहे हैं, देख सकते हैं आप। मेहनत का काम तो था, लेकिन 500 वो ज़्यादा मांग रहे थे, क्योंकि हम भी तो मदद कर दे, अकेले वो तो चढ़ाने वाले थे नहीं। तो अगर वो ये कहते कि भाई आप 200 रुपये और दे देना, टोटल 500 दे देना, तो मैं कह देती चलो ठीक है। लेकिन हमने तीनों ने मिल के, मतलब मेरा तो कुछ ज़्यादा सपोर्ट नहीं रहा इसमें, थोड़ा बहुत कहीं कहीं हेल्प मैंने की है, अधिकतर तो बच्चों ने ही चढ़ा लिया, लेकिन मैं पीछे सपोर्ट में रही। कई बार बच्चों के हाथ से छूट जाए, कुछ हो जाए, तो इसलिए चोट ना लग जाए किसी को, थोड़ा बताती रही, तो उसी हिसाब से। तो अभी देख सकते हैं आप, ये अब हमने यहाँ पे जाके इसको टर्न करना है ना जीने में, तो इसलिए पहले इसको आराम से ऐसे हमने खड़ा किया बॉक्स को, और ऐसा जब हल्का सा टर्न करके तब उसके बाद इस तरह ऊपर चढ़ाया है। अब ये पायल एक बॉक्स बच रहा है, पायल नीचे लेके आ गई थी कैमरे को, मतलब पायल ही बना रही थी वीडियो। तो ये इस तरह का है, देख सकते हैं आप। और अब ये पहले वाला बॉक्स ही है जो ऊपर जाने की तैयारी में है और ऑलमोस्ट पहुंच ही गया है। और देखो पायल भी आ गए साथ साथ। ये मेरा पुराना बेड है, ये मेरी शादी का बेड है, इसको 26 साल हो गए हैं। तो अभी मैंने बच्चों को बिछाने के लिए मना कर दिया था कि अभी बिछाओ मत। और ये देखो सेकंड वाला बॉक्स भी ऊपर आ गया है, अब इसको भी अंदर ले जाएंगे धीरे धीरे। तो हमारे दोनों बॉक्स ऊपर चढ़ चुके हैं, देख सकते हैं आप। बिछाया इसलिए नहीं था ना क्योंकि फिर दूसरे वाला अंदर ले जाने में दिक्कत होती। तो अब कौन सा कौन सी साइड का है ऐसे करके हम बिछा लेंगे। और बिछाने से पहले अभी जो इसका हेड है ना वो आएगा ऊपर, क्योंकि फिर बेड के ऊपर को चढ़ के हमें हेड लगाना पड़ेगा। तो बच्चे हेड लेने गए हैं इसका। और ये देखो आ गया है। और अब है इसका पैरों के साइड वाला वो भी ले आया है जो पैरों की साइड लगेगा। तो अभी थोड़ा सा रेस्ट करके हम इसको कोशिश करेंगे लगाने की। अभी जो साइड टेबल है वो बची हुई है, तो अभी साइड टेबल भी लेके आएंगे।
नहीं है अंदर।
अभी का बेड आ गई है। अरे ये क्या? नीचे टूट गई होगी एक ही।
काम बढ़ेंगे रखा।
देखियो।
तो अब मैंने जैसे बताया ना कि इसका एक हिल रहा है तो तो मैं चलो देखते हैं क्या हो रहा है इसमें। तो हमने इसका नीचे देखा तो इसका एक पैर गायब था। तो फिर मैंने उन भैया को कॉल किया था, वो आए थे, इसे ठीक करके गए और बेड को भी पूरा सेट करके चले गए थे, लेकिन वो रात को काफ़ी लेट आए तो इसलिए सूट नहीं किया था वो वाला हिस्सा। तो नेक्स्ट डे मॉर्निंग में मैं ऊपर काम कर रही हूँ और साथ साथ में बेड को भी सेट कर रही हूँ। सेट से मतलब जो भी सामान हमने निकाल के इसका पुराने बेड का रखा था, वो सारा सामान मुझे उस बेड में फिक्स करना है। मैंने उस बेड के अकॉर्डिंग बैग बनवा रखे जो मैं सर्दियों के कपड़े बैग में करके रख देती थी, लेकिन उसकी ऊंचाई ज़्यादा है और इसकी ऊंचाई कम है, तो इसलिए मुझे एडजस्ट करने पड़े कपड़े दोबारा से सारे। तो इधर कपड़े भी धुल रहे हैं और उधर मैंने मतलब बीच बीच में जब कपड़े चला के फिर मैं देख दे रही हूँ कि बेड का काम, क्योंकि इस काम में भी टाइम ही लगता है। मशीन के काम में तो इस बराबर बराबर एक काम और चलता रहता है, इतने कपड़े धुलते हैं इतने कुछ और काम कर लो आप। तो कपड़े थोड़े ज़्यादा थे तो मैं चलो इतने कपड़े भी धुल जाएंगे और मेरा बेड का काम भी हो जाएगा। तो देखो बेड में मैंने सारे कपड़े लगा दिए हैं और नीचे भी एक कपड़ा बिछाती हूँ मैं बेड में और ऊपर भी। और इस बेड में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें इन्होंने ये लकड़ी लगा के दी है इस तरह की, तो इसके सहारे ये रुक जाता है और इसको फिर आप छोड़ दो। पकड़ने लंबे की वजह से उन्होंने पकड़ने के भी इसमें तीन हुक बनाए हैं। तो ऐसे ही ये देखो ये लकड़ी लगा के आप इस तरह इसको इधर भी मैंने सब बैग में लगा लगा के सामान पूरा। और इसमें हमारे फ़िलहाल गर्मियों के कपड़े हैं, जब सर, सर्दी आएंगी जाएंगी मतलब फिर इसमें हम सर्दियों के रख देंगे, गर्मियों के निकाल लेंगे। तो ऊपर वाले बेड में मैं ऐसे ही कपड़े रखती हूँ जिनकी कम ज़रूरत होती है, ताकि बार बार ना खोलना पड़े। और इसकी लंबाई कितनी है ये आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखो ये गद्दे छः फुट के हैं पुराने वाले बेड के, वो छः फुट का था, तो ये बेड हमने इससे इतना बड़ा बनवाया है, लगभग ये एक फुट से ज़्यादा ही है जो इसकी जगह है, एक फुट तीन इंच के आसपास है ये। तो फ़िलहाल के लिए मैं इस पर यही गद्दे डाल दे रही हूँ, क्योंकि ये गद्दे खड़े रहेंगे तो जगह एक्स्ट्रा घेरेंगे और बेड पर फिर ऐसे मतलब धूल वूल भी डलती रहेगी। तो इसके ऊपर मैं ऐसे ही गद्दे डाल के चद्दर डाल दूँगी।
पहले तो मैं सोच रही थी कि ऐसे ही छोड़ दूँगी चद्दर आगे तक करके, लेकिन फिर जब ये मैं चद्दर बिछाने लगी तो फिर मेरे दिमाग में आया इसके साथ तो मतलब क्या कर सकते हैं ताकि यहाँ थोड़ा ठीक सा लगे। तो पहले तो मैंने सारे में चद्दर ठीक लगाई और उसके बाद मैंने ये कुशन लगा के देखे इसके पास। तो ये एक कुशन इतनी जगह है कि एक कुशन ठीक से आ पा रहा था। तो मैंने सोफ़े के पाँचों कुशन उठा के और दो तकिए उठा के इसमें लगा दिए, तो जिससे ये थोड़ा सा फिल हो गया है। गद्दे अभी जब आएंगे, जब इसके पापा आएंगे, अभी उन्हें छुट्टी नहीं मिल रही है तो इसलिए गद्दे मेरठ से आएंगे। और ये बेड हमने यही बनवाया है मोदी नगर में ही। तो मैंने जो तकिए थे वो भी इसमें ही फंसा दिए इस तरह। तो ये गद्दे के लेवल तक आ गया है। अब चद्दर बुरी सी नहीं लग रही है, ठीक लग रही है बिछ के। मतलब चद्दर उठा के देखेंगे तो ही पता लगेगा कि इसके नीचे यहाँ पे तकिया है, नहीं तो थोड़ा सा एडजस्ट हो गया है। तो इसकी लंबाई का अंदाज़ा आप इस तरह लगा सकते हैं कि ये कितना लंबा हमने बनवाया है। तो जी ऐसा बनाया बेड तो, और कैसा लुक है इसका वो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। पूरा सेट हो गया है सामान वगैरह, और ये कुछ इस तरह का लग रहा है। ग्रे कलर अब मैंने पसंद किया था, तो अभी चद्दर जो चद्दर दोबारा बिछाऊंगी इस पर वो इसी के मैचिंग में बिछाऊंगी। फ़िलहाल मैंने यही डाल दिया, जब गद्दा आ जाएगा तब दोबारा से करेंगे सेट। और अब हमारा एक वाइपर टूट गया था, तो ये काफ़ी दिन से रखा था, इसको ठीक करना है मेरे को। रेनू ने मतलब काम किया, कह रही दीदी वाइपर टूट गया। मैं कोई बात नहीं, अब देखो लोहे की चीज़ है, पानी लगता है तो जंग आके गली जाती है। तो मैंने पहले सबसे पहले इसके पेच खोले ये, और इसके अंदर हुआ क्या है, जो पाइप था उसमें छेद थे, तो उन छेद में ये पेच कसे हुए थे। तो अभी जो मेरा पाइप है वो ऊपर से टूटा है तो उसमें छेद तो है नहीं, और ना ही मेरे पास ऐसी लोहे में छेद करने वाली मशीन है जिससे हो जाएंगे। तो मैं छेद तो करूँगी नहीं, लेकिन सबसे पहले इसके अंदर जो पाइप टूटा है ना, मुझे उसे निकालना है। अगर वो निकल जाएगा ना तो इजी हो जाएगा इसको ठीक करना। तो मैं पहले उसको अंदर से कोशिश कर रही हूँ कि वो हट जाए धीरे धीरे पेचकस से, क्योंकि पत्ती तो वो गली हुई है, लेकिन नीचे थोड़ी बहुत चिपक रही है इसके चारों तरफ। तो अगर निकल जाएगी तो आसानी से ठीक हो जाएगा। और देखो कितना जंग लग जाता है इसके अंदर। और ये ऊपर का ही है वाइपर, ऊपर धूप में भी रहता है लेकिन फिर भी। और मेरी कोशिश लगभग सफल ही हो गई है। देखो ये मैंने निकाल दिया जो पाइप इसके अंदर टूटा था। और अब मैं क्या करूँगी, जो ये डंडा है ना, इसके आगे का थोड़ा सा सिरा गल रहा है, तो उसको क्या करूँगी, चोट मार के थोड़ा सा आगे से मोड़ दूँगी ताकि वो आसानी से अंदर चला जाए, अटके ना, और बिल्कुल साफ साफ पाइप अंदर चला जाए इसमें।
तो ये मैंने प्लेन सा कर लिया है और अब इसमें क्या करूँगी, जितना ये हमारा है ना पूरा अंदर तक, बिल्कुल जहाँ इसकी रबड़ है वहाँ तक अंदर इसको पुश कर दूँगी। देखो नीचे तक चला गया। पेंच तो इसमें कसेंगे नहीं, लेकिन जो नीचे पेंच है जिसमें ये होल्ड हो रहा है उन पेंच को मैं थोड़ा सा कस दूँगी ताकि ये हिले ना ज़्यादा, और हल्की सी ऊपर से चोट मार दूँगी ताकि इसमें सेट रहे, क्योंकि पेच नहीं कसे गए हैं, पहले वाले में पेच कसे हुए थे, लेकिन अब ये इतना हो गया है कि पानी साफ़ कर देगा। तो फेंकने से तो मच बेटर है। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। नमस्ते सभी को, बाय बाय।